नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चीर परीचित दोस्तु पस्थित हूँ आप सभी की सेवा में कुछ एक महत्तो पूर्जानकारियों को ले करके आए आज हम अलसी के गुनों से वाकिफ होते हैं घी खाये मांस बढ़े अलसी खाये खोपड़ी दूध पिये शक्ति बढ़े भुलादे सब की हेकड़ी तेल तड़का छोड़कर नित गुमन को जाए मधु मेह का नाश हो जोजन अलसी खाये नित भोजन के संग में मुठी अलसी खाये अपच मिटे भोजन पचे कब जियत मिट जाये घी खाये मांस बढ़े अलसी खाये खोपड़ी दूध पिये शक्ति बढ़े भुलादे सब की हेकड़ी धात वर्धक बलकारक जो प्रिय पूछो मोए अलसी समान त्रिलोक में औरन औश्रधिकोए जोनित अलसी खात हैं प्रात पियत हैं पानी कब हुन मिली हैं वैद्य राज से कब हुन जाई जवानी अलसी तोला तीन जो दूध मिला कर खाय रक्त धात दोनो बढ़े ना मर दी मिट जाए जी हाँ ये है अलसी की परिभाशा अलसी सेवन का तरीका अब हम जानते हैं हमने आपको बता दिया कविता के माध्यम से कि कितने गुन होते हैं इसमें अब हम जानते हैं इसको प्रियो के ड्राइ ग्राइंडर में पीस कर आटे में मिला कर रोटी पराठा इत्यादी बना कर खाना चाहिए डाइबिटीज के रोगी सुबह शाम अलसी की रोटी खाएं कैंसर में वूडविंग आहार विहार की पालन पूरी श्रद्धा और पूनता से करना चाहिए इससे लिए रोष्ट कीजिए यानि कि अलसी को रोष्ट करते समय चटचट की आवाज करती है यह ध्यान रखें और मिक्सी से इसको पीस लीजिए इन्हें थोड़े दुरदुरे पीसिए एकदम बारीक मत कीजिए यानि कि महीन ना कीजिए इसको भोजन के बाद सौफ की तरह इ पसलियों के दर्द में लगा कर किया जाता है इसके साथ यह चोट मोच जड़ों की सूजन शरीर में कहीं गांठ या फोड़े उठने पर लगाने से शिग्र लाप पहुंचता है यह श्वसन नलियों और फेफणों में जमे कफ को निकाल कर दमा और खासी में राहत देती है इसके बड़ी मात्रा विरेचक तथा छोटी मात्रा गुर्दों को उत्तेजना प्रदान करके मुत्र निर्षकासन में सहायक होती हैं यह पथरी मुत्र शरकरा और कष्ट के और कष्ट से मुत्र आने पर गुणकारी है अलसी के तेल का धुणा सुमने से नाक में जमा हुआ कफ बाहर निकल जाता है और पुराने जुकाम में लाव होता है यह धुआ हिस्टीरिया रोग में भी गुणदर शाता है अलसी के काड़े से एनिमा दे कर मलाशय की शुद्धी की जाती है उदर रोगों में इसका तेल पिलाया जाता है अलसी के तेल और चुने के पानी को इमल्सन आग से जलने के घाव पर लगाने से घाव भिगरता नहीं है और जल्दी भरता है पथरी सुजाक एवं पेशाब की जलन में अलसी का फांट पीने से रोग में लाव मिलता है अलसी के कोलहू से दबा कर निकाले गए यहनि कि कोड़ प्रोसेश्ड तेल को फ्रीज म इयर टाइट बोतल में रखें सनायू रोगों कमर दर्द एवं घुटनों के दर्द में यह तेल 15 मिलेलिटर के मातरा में सुबह शाम पीने से काफी लाव मिलेगा इसी कारे के लिए इसके भीजों का ताजा चोन भी 10-10 ग्राम के मातरा में दूद के साथ प्रयोग में लिय जा सकता है यह नाष्टे के समय अगर लिया जाए तो सबसे ज़्यादा लाभानवीत करता है बवासीर भगंदर फिशर इत्यादी रोगों में अलसी का तेल यानि के अरेंडी के तेल की तरह ही इसको लेने से पेट साफ होकर मल चिकना और धिला निकलता है इससे इन रोगो की वेदना शांत हो जाती है अलसी के बीजों का मिक्सी में बनाया गया दरदरा चून 15 ग्राम मुलेठी 5 ग्राम मिश्री 20 ग्राम आधी निम्भू के रस को उबलती हुए 300 ग्राम पानी में डाल कर बरतन को ढख दें तीन घंटे बाद छान कर पिएं इससे गले इवं श्व की घर्म करके फोड़ा, गाठ, गठिया, संधिवात, सूजन, इत्यादी में अगर आप लगाते हैं तो आपको लाह मिलता है डाइबिटीज के रोगी को कम शरकरा एवं ज्यादा फाइवर खाने की सलाह दी जाती है अलसी एवं गेहुं के मिश्रित आटे में ये भरपूर मात्रा में पाया जाता है अलसी और गेहुं को बराबर मात्रा में लेकर के पीछ लेना चाहिए इसके बाद उससे बनी हुई रोटी का सेवन करना चाहिए इससे आपको फाइवर फर पूर मात्रा में मिलेगा और आपका पेट बहुत ही क्लीन हो जाता है जिसकी वज़र से आपका पाचन तंत्र सही होता है मजबूत होता है आपका पीट सही रहता है जो डाइबिटीज में भी आपको लाफ करता है ये फाइबर तो दोस्तों देखा आप सभी ने आज हम आप सभी के लिए लेकर के आये थे अलसी के गुनों से अद्भुत गुनों से कहें तो पूर्ष जानकारियां अगली बार हम आप सभी से चुड़ेंगे कुछ एक और महत्व पूर्ष जानकारियों को ले करके तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों